आज ही डाउटनिट आप डाउनलोड करें डाउटनिट पर होगा अब आपके सभी माट्स, केमिस्ट्री, फिजिक्स और बायलोजी डाउट्स का सफाया बस अपने क्वेशन की फोटो कीचो उसे क्रॉप करो और तुरंत विडियो सिलीशन पाऊ डाउनलोड नाओ हमें इस कोशन में फाइंड करना है कि टाइम पीडेड फोटो की फोर्मला आर रो और जी की फोर्म में फाइंड करना है तो इसके लिए सबसे पहले लिख लेते हैं T is proportional to R की पावर X, R की पावर Y, G की पावर Z तो यहां से proportional sign को अटागे एक constant आजाएगा C यह हो जाएगा R की पावर X, R की पावर Y, G की पावर Z अब यहां से इन सब की dimensions लिख लेते हैं T की dimension काए T तो time period है तो इसकी dimension हो जाएगी M0, L0, T1 R की रेडियस है, तो R की dimension M0, L1, T0 अब हम रो की dimension रिफाइंड करते हैं रो की mean density मतलब density है तो यह हो जाएगा M1, L-3, T0 और G, gravitational constant gravitational constant की dimension क्या आएगी? F, R square अपोन M1, M2 इसकी जो dimension आएगी, वो gravitational constant की dimension के equal होगी तो इसको find करते हैं G is equal to, F की dimension क्या होगी? M1, L1, T-2 into L2 upon M1 into M1 तो यहाँ से इसको solve करने पर अपने पास आजाएगा M-1, L plus 3, T-2 तो हमारे पास चारो की dimension आगई है अब उस formula में put करते हैं तो यहाँ से यहाँ जाएगा T की dimension that is equal to R की dimension की power X R की dimension की power Y और G की dimension की power Z अब यहाँ पर values put करते हैं T की dimension क्या है? M0, L0, T1 that is equal to R की dimension क्या है? M0, L0 M0, L1, T0 की power X R की dimension क्या है? M1 L-3 T0 की power Y G की dimension क्या है? M-1 L3 T-2 की power Z तो यहाँ से अपने पास आजाएगा M की power 0 L की power X T की power 0 into M की power Y L की power minus 3Y T की power 0 into M की power minus Z L की power 3Z और T की पावर माइनस 2Z जब इसको simplify करेंगे तो हमारे पास RHS में आजाएगा M की पावर Y माइनस Z L की पावर X माइनस 3Y यहां से प्लस 3Z और T की पावर की आजाएगा माइनस 2Z और RHS में क्या है अपने पास RHS में यह आ गया LHS में क्या है M0L0T1 कि दोनों साइड्स में जिनके base equal है उनकी powers को equal कर लेंगे तो M की पावर यहां पर 0 है वाँ पर है Y माइनस Z that is equal to 0 और L की पावर क्या है X माइनस 3Y प्लस 3Z that is equal to 0 और T की पावर माइनस 2Z that is equal to 1 तो अपने पास यहां से simplify करके अपने पास Z की value आजाएगी minus 1 by 2 Z is equal to minus 1 by 2 अब यहां पर Y is equal to Z हो जाएगा तो Y is equal to minus 1 by 2 अपने पास Y और Z की value आगई अब X की value निकालते हैं X is equal to minus 3Z plus 3Y तो यहां से आजाएगा minus 3 and 2 Z की value कितनी है minus 1 by 2 plus 3 into Y की value किया है minus 1 by 2 तो यहां से की आजाएगा 3 by 2 minus 3 by 2 that is equal to 0 तो अपने पास X is equal to 0 Y is equal to minus 1 by 2 और Z is equal to minus 1 by 2 तो हमारे पास X, Y, Z तीनों की value आगई अब हम time period का formula find करते है T is equal to क्या था C into R की power X R की power X it means 0 और R की power Y था तो R की power minus 1 by 2 हो जाएगा और Z की power था G की तो G की power minus 1 by 2 तो यहां से अपने पास यहां आजाएगा T is equal to sum constant C upon 1 1 upon root rho into G तो हमारे पास time period का formula यह आगया R की power 0 यह 1 हो जाएगा तो time period का formula आजाएगा C is equal to 1 upon root rho into G Classics to 12 से लेके Need IIT जेही means और advance के लेवल तक 10 million से जादा students का भरोसा आज ही डाउनलोड करे doubtnet आप यह WhatsApp कीजे अपने doubts 84444 सूपर